हाय एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, क्या हालचाल। तो आपका जो केमिस्ट्री का एग्जाम था वो हो चुका है, बोर्ड्स वालों का, सीबीएसई वालों का, एंड आई होप आपका एग्जाम अच्छा गया होगा। दीक्षा मैम ने पूरा पेपर भी डिस्कस कर दिया है इस चैनल पे, तो आप जाके वहां पे एक बार चेक कर सकते हैं कि भाई आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं depending on the answer key and जो भी सॉल्यूशन था। अब बच्चों बारी है Physics की, और आपका Physics का एग्जाम फोर्थ ऑफ मार्च को है। तो चलो आज तो आप थोड़ा बहुत जो है रेस्ट भी करोगे क्योंकि आज आपने एग्जाम दिया है केमिस्ट्री का, बट कल से आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। तो twenty eighth February, twenty ninth, then you have first of March, second of March and third of March also. तो टेक्निकली आपके पास अभी टोटल पांच दिन है, है ना। थर्ड मार्च को थोड़े हल्के फुल्के टॉपिक करना और you know थोड़ा सा आप रिवाइज करने में ज्यादा फोकस करना चीजों को, लेकिन ये चार दिन आपको बहुत बढ़िया से अपना सिलेबस पढ़ लेना है। देखो आप चाहे बोले या ना बोले इस बात को, बट रियलिटी हमें भी पता है कि कई बच्चे ये लास्ट के चार पांच दिन की पढ़ाई में ही पूरा पूरा डिपेंडेंट होते हैं। पहले का पढ़ा हुआ या तो भूल गए हैं या तो बहुत बढ़िया से पहले पढ़ा नहीं था, प्री बोर्ड्स वगैरह में थोड़ी बहुत मेहनत कर ली थी, जो भी है कुछ आता है कुछ नहीं आता है, लेकिन असली मेहनत जो आप करेंगे वो इन चार पांच दिनों में ही करेंगे। तो मैं आपके लिए बेटा एक सीरीज लेके आ रहा हूं इस चैनल पे, और ऑलरेडी जो है उसके सेशंस क्रिएट हो चुके हैं। तो इन पांच दिनों के लिए मैंने बहुत जबरदस्त तरीके से आपका प्लान कर रखा है, और आप देखोगे तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा इसी चैनल पे, ठीक है। तो जो पहला दिन है यानी कि अट्ठाईस फरवरी, उस दिन हम लोग बच्चों करंट इलेक्ट्रिसिटी करने वाले हैं, कैपेसिटर्स करने वाले हैं और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो जाके फटाफट लाइक कर दो और यहाँ पे नोटिफाई मी में आप क्लिक कर दो, ताकि जब भी सेशन होगा अट्ठाईस को बारह बजे यानी कि कल बारह बजे आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगा, है ना। पूरी प्लेलिस्ट हमने बनवा के रखी है बच्चों, ठीक है। तो लेक्चर टू में we are doing moving charges and magnetism, magnetism and matter और ईएमआई। फिर थ्री में हम लोग कर रहे हैं रे ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स। फोर में हम लोग कर रहे हैं dual nature, atoms and nuclei, और लास्ट में हम लोग कर रहे हैं semiconductors, alternating current and EM waves, है ना। अगर आप मुझसे पूछेंगे सर क्या हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, है ना, तो क्या रोड मैप होना चाहिए, तो रोड मैप तो वैसे तब दिया जाता है जब कुछ महीने बचे होते हैं, चार छह महीने बचे हों, तीन महीने बचे हों, तो एक रोड मैप होता है। पांच दिनों के लिए क्या ही रोड मैप होगा। पांच दिनों में आपको पता है कि मेरा जो सिलेबस है उसको मैं बहुत बढ़िया से कवर करना चाहता हूं, है ना, including derivations, including questions, including theory, everything. तो कुछ नहीं है, पांच दिनों में पूरा सिलेबस आप चाहो तो डिवाइड कर दो, day one, day two, day three, day four and day five. और अगर डिवाइड करना भी नहीं आ रहा है तो जिस तरीके से मैंने डिवाइड किया हुआ है पांच दिनों में, पांच दिनों की प्लेलिस्ट मैंने बनवा दी है, उसको आप फॉलो करो और थोरोली बहुत बढ़िया से पढ़ाई करो, है ना।
तो मैं आपको उन सेशंस में एवरीथिंग I will guide कि कहाँ से बोर्ड्स में क्वेश्चन आता है, कहाँ से नीट में क्वेश्चन आता है, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, कैसे आंसर लिखना है, कैसे अटेम्प्ट करना है, एवरीथिंग। और इतना ज़्यादा कुछ टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बोर्ड्स का एग्जाम इतना डिफिकल्ट नहीं होता है, है ना, और स्टेप मार्किंग वगैरह सब होती है, तो आप बहुत अच्छे से एक्सेल इसमें कर जाओगे, ठीक है। तो कुछ नहीं है, रोड मैप बहुत सिंपल है। कल सुबह यानी कि 28 तारीख को सुबह सुबह 12 बजे आपको हाजिरी लगा देनी है क्लास में, और पहला चैप्टर हम लोग, पहले तीन चैप्टर हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, कैपेसिटर और करंट से शुरू करेंगे। इसके अलावा आपको पीवाईक्यूज वगैरह भी सॉल्व करने चाहिए, तो हमने ना दो लिंक ऐड करवाए हैं इन द डिस्क्रिप्शन, एक है आपका बोर्ड्स के लिए और एक है आपका नीट के लिए। तो नीट वाले जो बच्चे हैं, है ना, नीट एग्जाम, तो ये लिंक पे आप जाओगे जब, तो इसमें आपको बेटा सारे चैप्टर वाइज, है ना, सारे चैप्टर वाइज देखो, पहले तो सिलेबस मिल जाएगा, सिलेबस अगर आपको डाउनलोड करना है तो। उसके बाद देखो ईयर 2023 का क्वेश्चन पेपर है, है ना, डाउनलोड कर सकते हो आप, 22 का पेपर है। तो इस तरीके से सारे पेपर्स हैं यहाँ पे जो आप आराम से डाउनलोड कर सकते हो ईयर वाइज। एंड बोर्ड्स के जो बच्चे हैं, बोर्ड्स के जो बच्चे हैं उनके लिए अलग लिंक है, वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। And here again you have the syllabus, है ना, अगर चेक करना है क्या डिलीट हुआ है क्या नहीं हुआ है। उसके बाद ये देखो Physics 2020, है ना, Physics 2019, Physics 2018, Physics 2016, अलग अलग सेट, ठीक है। केमिस्ट्री का पेपर है, तो अभी तो आप Physics में यू नो फोकस करोगे और इसमें क्लिक करते ही आपको जो है पीडीएफ वगैरह मिल जाएगा, है ना। तो यहां से आप आराम से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में गो थ्रू कर सकते हैं and you can see, you can go through कि भाई किस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं आजकल, है ना। तो बहुत सिंपल सी स्ट्रेटेजी है कि स्ट्रैटेजी कुछ नहीं है, मेहनत करनी है चुपचाप, है ना। There is no shortcut, there is no alternative to hard work. बहुत बढ़िया से मेहनत करो और कल से मिलो मुझे 12 बजे और मचाते हैं मिलके, ठीक है बच्चों। चलिए bye bye, see you all, have a nice day, bye bye.